नमस्कार मित्रों, जैमा काली का जै हो, महांकाल सरकार की, स्वागत अभिनंदन है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में, आज की इस वीडियो में वह रोंग्टे खड़े कर देने वाली सच्चाई हम आपको बताएंगे, जिसे जानना आपके लिए बेहद जरूरी है, क लेकिन सवाल उटता है, कि हम तो भगवान की इतनी भक्ती करते हैं, हम तो हमारे घर में सदैव नाम जाप करते हैं, तो आखिर हमारे घर में आत्मा कैसे निवास कर सकती है, तो आज की वीडियो में करण बताएंगे और निवारण भी बताएंगे, लेकिन आप से क्योंकि बात बड़ी ही रोचक बड़ी ही गंभीर है, सबसे पहले मा काली का के सच्चे भक्त, अभी के अभी इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जै मा काली का सच्चे मन से लिखे, माता आपकी खाली जोली जरूर भरेगी, तो दोस्तों हम आपको बता दें क आपके उपर इस इंसान ने एक बहुत मजबूत बंधन किया हुआ है, और ये कोई साधारन बंधन नहीं है, ये ऐसा बंधन है, जो अगर नहीं हटाया गया, तो आपको जीवन परियंत परिशान करता रहेगा, और आपके सभी चैन, सुख, रिष्टे नाते, धन दौलत, स किसी न किसी की शरण में तो जाना ही पड़ता है, क्योंकि तकलीफ सहने की भी एक सीमा होती है, और जब सीमा पार हो जाती है, तो इनसान घुटनों पर बैठ जाता है, और किसी न किसी से मदद की गुहार लगाने लगता है, दोस्तों, आप यकीन करें या न करें, लेकिन इस संसार में सब कुछ होता है, जैसे अच्छी शक्तियां होती हैं, जो अच्छे काम करती रहती हैं, वैसे ही बुरी शक्तियां होती हैं, जो बुरे कार्य भी करती रहती हैं, हमेशा पॉजीटिव के साथ निगेटिव भी होता ही है, तो हमें खुले दिमाग से इन बातों को भी अपने जीवन में जगह देनी चाहिए, समझने की कोशिश करनी चाहिए, तभी हमारे जीवन का उद्धार होगा, आप यकीन माने या न माने, लेकिन बड़े-बड़े लोग भी जो उद्योग पती हैं, या अलग-अलग क्षेत्रों में कामयाब हैं, वे लोग भी इन स और पूजा पाठ के किसी भी मकान की नीव तक नहीं रखी जा सकती है, तो दोस्तों, कुल मिलाकर बात ये है, कि आप चाहे माने या ना माने, लेकिन आपके जीवन में कुछ न कुछ तो गलत अवश्य हो रहा है, और ये जो गलत किया है, ये इनसान कौन है, ये भी हम इस शक्तिशाली उपाय बताएंगे, जिसे यदि आप केवल साथ दिन तक लगातार कर लेंगे, तो आप बड़ी से बड़े बंधन को खोल देंगे, और कुछ ही दिनों में आपके जीवन में चमतकारी बदलाव होने शुरू हो जाएंगे, जी हाँ दोस्तों, आपको सभी बा बताई गई बातें समझ में नहीं आई हैं, या मैं इन सब बातों में विश्वास नहीं करता हूँ, दोस्तों, इन लोगों से मैं कहना चाहूंगा कि थोड़ा धैर्य के साथ वीडियो को पूरा देख लिया करो, वीडियो में बताई हर बात को अच्छी तरह से समझ लिया क पिर आपको कोई परेशानी नहीं होगी। हमारा काम केवल आपके जीवन में प्रकाश की जोती जलाना है। आपके जीवन में किसी भी प्रकार से सकारात्मक बदलाव लाना है। यदि आप वीडियो पूरा देखेंगे, बात को गहराई के साथ समझने का प्रयास करेंगे, तो आप खुद बखुद अपने जीवन को बदलने में सक्षम होंगे। तो दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं और आपको बताते हैं कि वह कौन से ऐसे लक्षन हैं जो यह बताएंगे कि आपके जीवन में एक विशेश प्रकार का बंधन किया जा चुका है। आपको उन बंधनों को खोलने के क्या उपाए हैं इस बारे में भी आपको बताऊंगा। वीडियो की शुरुआत करने से पहले आपसे निवेदन है कि कमेंट में पूरे भक्तिभाव के साथ जैमा भद्रकाली अवश्य लिखें। जिनके साथ है माता भद्रकाली उनका कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता है। तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। आपको बता दें कि बंधन कई प्रकार के होते हैं और यह बंधन करने वाले लोग कोई बाहर के लोग नहीं होते हैं। ये अपने ही होते हैं, हमारे अपने रिष्टेदार, हमारे अपने परिवार के लोग, या हमारे दोस्तियार, हमारे नजदी की लोग होते हैं, जो इन बंधनों को कर देते हैं, और इन बंधनों को करने का मकसद केवल इतना होता है, कि हमारे जीवन में हमारी जो तरक्की हो र खिला पिला कर ही किया जाता है, बंधन करने वाले तांत्रिक अक्सर कुछ तामसिक चीजें देते हैं, जो कि बंधन करने वाले इंसान को खिला दी जाती है, और उसके बाद उसके उपर शक्तिशाली बंधन हो जाता है, तो दोस्तों, बंधन कैसे होता है, इस विशय पर हम मानसिक बंधन किया हुआ है, तो उसकी क्या पहचान है? तो दोस्तों, उस इंसान की सबसे सरल पहचान यह है कि उसका स्वभाव एकदम से बदल जाएगा. यानि यदि वह पहले बहुत चंचल बुद्धि का हुआ करता था, कई प्रकार की बातें किया करता था, तो अब वह शांत हो जाएगा, गुमसुम रहने लगेगा, एकांत पसंद करने लगेगा, और किसी ना किसी प्रकार की लत जुए, शराब आदी की लत में खो जाएगा. उसे फिर रिष्टे नातों की कोई परवाह नहीं होगी, नहीं वह किसी का लिहाज करेगा. उसे बाद बाद पर क्रोध आएगा, गुस्सा आएगा और उसे आलस बहुत आएगा. जी हाँ दोस्तों, रात में सोते समय उसे डरावने सपने भी बहुत आएंगे और उसे अकसर अजीब अजीब सी आवाजें भी सुनाई देती रहेंगी. ऐसा इनसान एक अजीब सी मायूसी में रहता है और हमेशा अपने गुजरे हुए समय के बारे में बातें करता रहता है. जिंदगी के बारे में हमेशा शिकायतें करता है और हर एक इनसान में बुराईया निकालता रहता है. तो दोस्तों, इन सब लक्षणों से हम पहचान सकते हैं, कि मानसिक बंधन किया गया है या नहीं, और इसी प्रकार शारीरिक बंधन यदि किया गया है, तो फिर शारीरिक बंधन की पहचान यह रहेगी, कि ऐसा इनसान हमेशा बीमार रहता है, किसी ना किसी प्रकार का दर्द या रोग उसके शरीर में घर कर जाता है जी हाँ दोस्तों और बीमारी भी ऐसी अजीब होगी कि कुछ समय तक तो रहेगी और कुछ समय तक अपने आप शरीर से गायब हो जाएगी और इस बीमारी को डॉक्टर भी पता लगा नहीं पाएंगे और जब डॉक्टर के पास वह जाएगा तो डॉक्टर बस इतना बताएगा कि कोई साधारन सी ही बीमारी है जैसे कि बुखार है या सिरदर्द है और कुछ भी नहीं चाहे वह कितने ही चेक अप करा ले चाहे वह डॉक्टर के पास कितना ही इलाज में पैसा खर्चा कर दे लेकिन उसे आराम बिलकुल नहीं मिलेगा तो ऐसी स्थिती में शरीर का बंधन हो जाता है उसका शरीर हमेशा कमजोर होता चला जाएगा भूक प्यास उसे बिलकुल भी नहीं लगेगी और यदि वह खाएगा भी तो तामसिक चीजों में उसकी रुची बर्ष जाएगी जी हाँ, दोस्तों यानि कि वह नकारात्मक तामसिक चीजें खाना शुरू कर देगा मांस मीट ज्यादा खाएगा शराब ज्यादा पीने लगेगा कुछ इस प्रकार के लक्षन यदि होते हैं तो समझ जाईए कि शरीर का बंधन हो चुका है दोस्तों, इसी प्रकार हमारे काम धंधे का बिजनेस व्यापार का भी बंधन किया जाता है यदि कोई इनसान बिजनेस में बहुत अच्छी तरक्की प्राप्त कर रहा है अच्छा बिजनेस चल रहा है तो लोग जलने वाले होते हैं वे व्यापार का भी बंधन कर देते हैं और यदि व्यापार का बंधन है तो उसकी पहचान यह रहेगी कि अच्छा खासा व्यापार ठप होने लगता है दोस्तों, कुछ लोग आपके धन दौलत पर नजर गड़ाए बैठे हैं तो इस दुनिया में हमारे कई मित्र होते हैं कई अच्छे होते हैं कई बुरे होते हैं ऐसे ही कई रिष्टेदार होते हैं और ऐसे कई लोगों से हम जीवन में मिलते हैं जो हमारे सामने मीठा बोलेंगे परंतु हमारे ही पीठ पीछे हमारे ही खिलाफ शड्यंत्र रचते हैं और इस तरह के लोगों की दुनिया में बिलकुल कमी नहीं है जो हमारे लिए कभी अच्छा नहीं सोचते और आपके जीवन में भी ऐसे कई लोग मिले होंगे जो कभी आपकी सफलता से खुश नहीं हुए होंगे केवल आपकी सफलता से जलते ही होंगे आज की वीडियो में कुछ ऐसे लोगों की पहचान कराने वाले हैं जैसे ही आप सफल होते हैं वे इरश्या से जल जाते हैं तो वीडियो अंत तक देखिएगा अगर आपके जीवन में ऐसे लोग हैं, तो उनसे दूर ही रहिएगा, इसी में आपकी भलाई है, तो मिथुन राशिवालों, सबसे पहले इस वीडियो को लाइक जरूर करें, लाइक करना बिलकुल फ्री रहता है, और कॉमेंट बॉक्स में सभी महादेव के भक्त, हर हर काम बनेंगे, गुरुजी का आशिरवाद आप सभी को प्राप्त होगा, आईए वीडियो की शुरुवात करते हैं, सबसे पहला इंसान, दोस्तों, नकारात्मक व्यक्ति व, आपके घर के परिवार के सदस्य भी हो सकते हैं, आपके मित्र भी हो सकते हैं, आपके रिष्टे कर आप से कहेंगे कि तू इसमें सफल नहीं हो पाएगा, या तो यह काम क्यों कर रहा है, आपके जीवन में भी ऐसे लोग होंगे, हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बताईएगा, उनके मून से हमेशा ही नकारात्मक बातें निकलती हैं, इस बात में कोई दोराय नहीं है, न इसा करने से कुछ हासिल नहीं होगा, इस कार्य में तुम कभी सफल नहीं हो पाओगे, और यदि तुमने ऐसा किया, तो तुम बरबाद हो जाओगे, ऐसे हजारों वाक्ये लोगों के मुख पर से निकलते हैं, यह नकारात्मक ता की पहचान है, आपको इनकी पहचान कर ले तो भी ये लोग जलेंगे, और आपके धन दौलत पर हमेशा नजर गढ़ धाये ही रहेंगे, नकारात्मक लोगों के साथ रहने से हम कही न कहीं अंदर से निराश, उदास और तनाव में चले जाते हैं, और जिन्दगी में खुद को हारा हुआ महसूस करने लगते हैं, इस से ज्यादा अपराद ड्रिंक करने वालों नहीं किये हैं, अब दोस्तों, इन में से कुछ सही होते हैं, तो कुछ गलत होते हैं, हो सकता है कि आपके आस पास कुछ गलत लोग रहते हो, जो शराब के नशे में कुछ भी ऐसा कर सकते हैं, जिसकी आपने कलपना नहीं की हो, क् कि एक शराबी नशे में क्या कर दे ये तो उसे भी नहीं पता और अगर आपका रिष्टेदार या परिवार के सदस्यों में से ही कोई शराबी है तो कहीं न कहीं यह आगे चल कर आपको भी किसी ऐसे घटना चक्र में फंसा सकता है जिससे बाहर निकलने में आपकी जिंदगी सच बता रहे हैं फाइदा आपका है आगे वीडियो आपके लिए ही बहुत लाबदायक होने वाली है और भी और खास पॉइंट की बात करने वाले हैं तो सभी लोगों से अनुरोध है बिलकुल आप अंत तक देखें आपका बहुत सारे डाउट आज क्लियर होने वाले हैं आपके जीवन में भी घमंडी लोग होंगे ही जो आपको छोटा समझते होंगे नीचे कॉमेंट बॉक्स में बताईएगा ऐसे कई व्यक्ति हैं जो कुछ नहीं है परंतु बेवजह घमंड पाले हुए हैं कि वह बहुत कुछ है साथ ही मैं उन्हें पता है अपने पास हो चुके होते हैं फिर भी वह घमंड करते ही करते हैं दोनों ही तरह के लोगों से हमें बच कर रहना है हम फायदे में रहेंगे क्योंकि ये लोग हमेशा हमसे एक कदम आगे चलने की सोचेंगे जिस वजह से ये हमेशा हमारी जिंदगी पर नजर रखेंगे हमारी धन दौल दिखाएंगे. आपके जीवन में भी ऐसे लोग होंगे. कॉमेंट बॉक्स में बताईएगा. ये बात बिल्कुल सही है. हर व्यक्ति में थोड़ा बहुत घमंड होता है, लेकिन कुछ ज्यादा ही घमंड है. तो फिर वह आपका मित्र, रिष्टेदार या परिवार का सदस्य हो ही नहीं सकता. अगर आपका कोई दोस्त आपसे पहले अपनी बात कहना चाहता है, आपकी बात को सिर्फ इसलिए काट देता है, क्योंकि उसकी राय इससे जुदा है, तो सही मायनों में आप अहंकारी व्यक्ति से बात कर रहे हैं, और जो भी आपके आसपास घमंडी आपने देखा होगा, इस तरह के लोग जो अकसर आसपास हमें मिल ही जाएंगे, हमारे परिवार में ही हमसे इश्या करने वाले बैठे हैं, तो बाहर से तो हम क्या ही उम्मीद करें, जो आपसे इश्या रखते हैं, और उनकी इश्या कभी भी दुश्मनी में बदल सकती है, सबसे बड़ी बात ये है, वे हर वक्त आपके बारे में बुरा सोचेंगे, इसे लोगों से आप दूर रहें, अब दोस्तों, तंत्र मंत्र से मुक्ती के लिए कुछ खास उपाए हम आपको बता रहे हैं, यह उपाए करने से आपके सारे बंधन कट जाएंगे, और साथ ही स आपको अपने अंदर काफी सकारात्मक महसूस होगी, सबसे पहले उपाए यह है, जोतिश शास्त्र के अनुसार, अगर किसी को लगता है कि वह उपरी बाधा का शिकार है, तो ऐसे में रविवार के दिन उपाए किया जा सकता है, इसके लिए रविवार के दिन तुलसी जी के आठ पत्ते, आठ काली मिर्च तथा सहपोई की जड़ी DDH लेकर इन्हे काले कप डढ़े की एक पोटली में बांध कर इसे गले में पहन ले, या फिर हनुमान जी का ताबीज गले में पहन ले, मान्यता है कि ऐसा करने से उपरी बाधा से मुक्ति मिल सकती है, अगर किसी जातक को उपरी बाधा सता रही हो, तो यह उपाय भी कर सकते हैं, इसके लिए मंत्र उं, नमो भगवते रुद्राए, नमो कोशेश्वरस्य, नमो जियोती पतंगाए, नमो रुद्राए, नमो सिद्धिस्वाहा का एक माला जप करें, लेकिन ध्यान रखें, इस मंत्र का ज जब, सुबह और शाम, दोनों समय नियमित रूप से एक तैस समय पर करें, माननिता है कि ऐसा करने से उपरी बाधा से राहत मिल सकती है, विज्ञान या चिकित्सा, विज्ञान की माने, तो उपरी बाधा जैसी कोई परेशानी नहीं होती, लेकिन समाज में आज भी कहीं कह उपरी बाधा को माना जाता है, तो अगर आप भी ऐसा करते हैं, तो ध्यान रखें कि कि किसी भी उपाय के साथ चिकित्सिय सलाह को कभी भी नजरंदाज न करें, किसी भी कार्य को अंजाम तक पहचाने में सफल रहेंगे, और इस बात का आपको विशेश ध्यान रखना है, आपने पहले भी यही गलती की थी, और इस बार भी वही गलती कर रहें हैं, कि अनुभवी लोगों की बातों को अंसुना कर रहें हैं, ऐसा नहीं करना है, लोगों की बातों को महत्व दे, अगर कोई अनुभवी व्यक्ती, कोई वरिष्ठ व्यक्ती, आपको कुछ बात बत तो आपका कर्तव्य है, उस बात को सुनना मित्रों, लोगों की बातों को सुनना जरूरी है, लेकिन हाँ, निर्णय स्वयम को लेना है, तो आएब हम आपको बता देते हैं, कुछ चमतकारी एवं सिद्ध उपाए, जो आपके जीवन का कल्यान करेंगे मित्रों, अपार धन की प्राप्ति अगर आप चाहते हैं, तो क्या करना है, शिवालय में जाना है, यानि कि शिव मंदिर में, एक लोटा जल अरपन करना है, मित्रों, ये तो आप सभी को पता है, अच्छे जानते हैं, लेकिन एक लोट जल में थोड़े से काला तिल मिलाना है, और एक अक्षट ज मित्रों, अगर किसी जातक की कुंडली में शनिचंद्र एक साथ हो, तो विश्व योग बनता है, हमें हमेशा अपनी जिंदगी से कुछ ना कुछ शिकायत रहती है, और अक्सर व्यक्ति अपने निर्णय नहीं ले पता, या गलत निर्णय ही लेठ है, और उसके अनुसार अशुभ फल जातक को मिलते हैं, मित्रों, यह कुंडली में विशेश योग के लक्षन थे, जो हमने आपको बताए हैं आज का दिन आपके लिए खर्च भरा रहने वाला है, आप अपने बढ़ते खर्चों को लेकर परेशान रहेंगे, जिन पर आप लगाम लगाने के पू कारा मिलता दिख रहा है, जीवन साथी को किसी नई नौकरी की प्राप्ती हो सकती है, आपका कोई परिजन आपसे यदि संबंधित मदद मांगे, तो आप बहुत ही सोच विचार करें, आपके धन के वापस आने की संभावना बहुत कम है, आप अपने पिताजी से बात चीत करते समय वाणी की मधूरता को बनाए रखना होगा, कार्यक्षेत्र में आपको किसी नए पद की प्राप्ती कर सकती है, जातक इस सप्ताह अपने सोचे हुए काम को पूरा करने के लिए अपना पूरा दमखम लगा देंगे, खास बात यह कि ऐसा करते हुए उन्हें स्वज पूरी एकाग्रता के साथ करेंगे, नौकरी पेशा लोगों को कार्यक्षेत्र में अनुकूलता बनी रहेगी और व्यवसाय से जुड़े लोगों को कारोबार में मनचाहा लाभ मिलेगा, सप्ताह के मध्य में सत्ता सरकार के सहयोग से आपको कोई बड़ी डील करने को मिल स